Hello everyone, welcome to the DSGuruji Hindi typing tips lecture number one. इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बात मैं आपको बता दूं, ये टाइपिंग टिप्स आपने कभी कहीं सुने नहीं होंगे और इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण आपके लिए हैं। अगर ये वीडियो देखने के बाद आपको एक परसेंट भी लगता है कि आपके लिए हेल्पफुल नहीं है तो आप तुरंत मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर दें। आई रिपीट, तुरंत, ठीक है ना? क्योंकि एक चेतावनी ये है, इस वीडियो को देखने के बाद आप खुद को पता चलेगा कि रियलिटी में प्रोसेस क्या है टाइपिंग का। ये सारे टिप्स, सारी जानकारियां मैंने खुद अपने ऊपर अप्लाई की है, बहुत से स्टूडेंट्स के ऊपर अप्लाई की है, तरह तरह के मेरे ऑफिस में भी कई सारे ऑपरेटर हैं, कई सारी चीज़ें हैं, अलग अलग प्रकार के आइए वहाँ पे लगे हुए हैं, पटवारी वगैरह डेली मिलना होता है। उन्होंने जो बताया है, क्योंकि जो पास करके आए एलडीसी, वो जो बताते हैं वो अलग बताते हैं, और जो टाइपिंग टिप्स आप ये वेबसाइट वगैरह पढ़ते हैं वो बिल्कुल अलग हैं। आपने देखा होगा एक मित्र वाला, वो किसी सॉफ्टवेयर को नहीं जानता टाइपिंग वाले वो, लेकिन फिर भी उसकी टाइपिंग स्पीड इतनी ज़बरदस्त होती है, वो क्यों होती है? तो ये सारे टिप्स यहाँ पर आपको मिलेंगे। पहला लेक्चर है, आगे तक सीरीज चलेगी जब तक आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ नहीं जाती। 20 दिन में 20 वर्ड पर मिनट तो मिनिमम मान के चलिए। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात, तीन तरह के टोटल अभ्यर्थी होते हैं, डिफरेंट काइंड होता है अलग अलग प्रकार का, और सबके लिए अलग अलग तरीके से टाइपिंग स्टार्ट करनी होती है। सबसे बड़ी गलती यही करते हैं अपन कि अपन को पता ही नहीं कि अपन कहाँ स्टैंड करते हैं टाइपिंग के मामले में। और आप जहां स्टैंड करते हो, हो सकता है पढ़ाई में आपको ज़्यादा आता हो, लेकिन टाइपिंग क्या है? टाइपिंग एक अभ्यास है, एक प्रक्रिया है। आप कंप्यूटर मैकेनिज्म पढ़ सकते हो, लेकिन आपको कंप्यूटर चलाने के लिए अलग चीज़ जाननी पड़ेगी। आप साइकिल की मैकेनिज्म पढ़ सकते हो, मोटरसाइकिल की मैकेनिज्म पढ़ सकते हो, लेकिन मोटरसाइकिल चलाना एक अलग चीज़ है, उसकी पढ़ाई करना एक अलग चीज़ है। आप मैकेनिक हो सकते हो, लेकिन आप ड्राइवर हो सकते हो ये आप नहीं कह सकते। तो typing is just like a driving, कि आप किस प्रकार से ड्राइव कर पाते हो, किस प्रकार से अपनी उंगलियों को चला पाते हो। यहाँ पर कंसेप्ट ये काम करता है कि आपको सर्वप्रथम देखना पड़ेगा कि आपको क्या आता है। जिस प्रकार से आप कार ड्राइविंग करते हो, बाइक ड्राइविंग करते हो, तो आपको सब बाइक आप चलाते हो तो जरूरी ये माना जाता है कि आपको साइकिल आना चाहिए। कुछ इसी प्रकार का कंसेप्ट यहाँ पर लगेगा, देखना आप। तीन प्रकार होते हैं इनके बेसिक अभ्यर्थियों के, तीन प्रकार। एक वो जो स्टूडेंट हैं जो मोबाइल पे टाइपिंग करना जानते हैं, आजकल प्रचलन में है, और मोबाइल पे जो कीपैड आता है वो सेम वैसा का वैसा कीपैड होता है एंड्रॉयड के अंदर, जो आपके उसके अंदर होता है, जो बेसिक कीपैड आपका होता है टीवीएस का कंप्यूटर वाला। और वो जो कंप्यूटर पर अंग्रेजी में टाइप करना जानते हैं, सिर्फ अंग्रेजी में टाइप करना जानते हैं, एक ऐसे स्टूडेंट होते हैं। और कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो अंग्रेजी में तो ठीक ठाक टाइप कर लेते हैं, पर हिंदी में टाइपिंग में असफल वो रहते हैं। तो आप कहेंगे कि ये किस प्रकार से सब कुछ चल रहा है। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, बहुत से स्टूडेंट हैं जिनको अपनी कैटेगरी नहीं पता होती है। कैटेगरी इन द सेंस कि वो कहाँ लाई करते हैं। टाइपिंग के मामले में हम बहुत से स्टूडेंट को देखते हैं, जैसे इंजीनियर से निकलने वाले बहुत सारे स्टूडेंट हैं, वो अच्छी खासी इंग्लिश में टाइपिंग कर लेते हैं, लेकिन इंजीनियरिंग में जो टाइपिंग होती है या जो रिक्वायर्ड टाइपिंग इंजीनियरिंग स्टूडेंट के लिए होती है, वो बेसिक इतना है कि वो कुछ एक टाइप कर ले, सब नेट पे सर्च कर ले, सब कुछ देख ले, कर ले, बस इतनी। टाइपिंग दरअसल वो टाइपिंग नहीं होती है। टाइपिंग होती है टाइम पीरियड के अंदर आप कितने शब्द लिख रहे हैं और वो उसको कितना सही लिख रहे हैं। टाइपिंग टेस्ट का मतलब ये होता है। तो जब आप टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं तो आपको सिर्फ इतना नहीं करना है कि आप टाइप कर पाते हैं। अगर आप टाइप कर सकते हैं, बहुत से स्टूडेंट तो ऐसे भी होते हैं जो टाइप नहीं कर सकते, लेकिन बहुत से स्टूडेंट जो टाइप भी कर सकते हैं वो भी ये ना माने कि उन्हें टाइपिंग आती है, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट जो आपका होगा वो इसकी जानकारी लेने के लिए नहीं होता है कि आप टाइप कर पाते हैं या नहीं कर पाते। टाइपिंग टेस्ट इसकी जानकारी लेने के लिए होता है कि आप पर्टिकुलर टाइम में कितना परसेंट सही मटेरियल टाइप कर पाते हैं अंडर प्रेशर। तो टाइपिंग टेस्ट और टाइपिंग दोनों अलग प्रकार की चीजें हैं। आपका एग्जाम में जो होगा वो टाइपिंग टेस्ट होगा, ना कि टाइपिंग। ठीक है, बहुत सारे अलग चीजें आती है। बहुत से स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो देख के टाइपिंग कर लेते हैं, बहुत से स्टूडेंट होते हैं जिन्हें देख के टाइपिंग करने में बड़ी दिक्कत आती है, बहुत से स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो स्क्रीन पे देख के टाइपिंग करने में दिक्कत आती है। अलग अलग प्रकार की दिक्कतों की आगे जानकारी लेंगे। एक छोटी सी बात मैं आपको बता देता हूँ, फॉन्ट का बहुत इश्यू रहता है। फॉन्ट का इश्यू यहां से क्लियर होता है कि आपका जो नोटिफिकेशन आता है उसमें बाकायदा जानकारी दी जाती है, हालांकि अपनी तो व्यवस्थाएं ऐसी हैं जो जानकारियां किसी को नहीं देती। तो मैं आपको बता दूं, राजस्थान के अंदर अभी तक जितने भी एग्जाम हुए हैं उनमें ज्यादातर कृति देव 101 और डेविलिश जो फॉन्ट है उन्हीं का ही प्रयोग किया गया है। मंगल की तरफ न भागें, कृति देव को ही आप महत्वपूर्ण मानकर उस पर प्रैक्टिस शुरू करें। अब करना कैसे है ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले अपने आप को पता करिए कि आपको कितना आता है। बेसिकली ये सबसे बड़ा इश्यू होता है कि हमें पता ही नहीं है कि अपन को टाइपिंग करनी कितनी आती है। इसका सिंपल सा तरीका है, कुछ एक वर्ड अपने दिमाग में लाइए और उनको लिखिए, टाइम लिमिट सेट करिए। बहुत सारे सॉफ्टवेयर भी आते हैं, सॉफ्टवेयर से इतना चेक करिएगा कि आपने कितना कितना सही किया। सॉफ्टवेयर पर कब जाना है उसका समय आपको बताऊंगा मैं, लेकिन आपको ये पता करने के लिए कि आपको कितना आता है कितना नहीं आता है, एक बढ़िया माध्यम है सॉफ्टवेयर, बहुत सारी साइटें भी है। आपको अगर ये पता चलता है तो डेफिनेटली आप सही डायरेक्शन में जाना बहुत जरूरी है। पता चलना जरूरी नहीं है। कई बार क्या होता है कि ये पता चल जाता है सॉफ्टवेयर से, फिर उसी सॉफ्टवेयर पर लग जाते हैं, जबकि सॉफ्टवेयर का यूज बहुत बाद में आता है। मैं बताऊंगा कब आता है और किस प्रकार से सॉफ्टवेयर आपकी हेल्प करेगा। मैंने बहुत से ऐसे भी स्टूडेंट देखे हैं जिनके अच्छे खासे मार्क्स आते हैं, लेकिन किसी गलत इंस्टीट्यूट के चक्कर में या किसी गलत सॉफ्टवेयर के चक्कर में वो टाइपिंग क्रैक ही नहीं कर पाते हैं। और सॉफ्टवेयर मार्केटिंग के बारे में आप जानते होंगे, हर सॉफ्टवेयर बिकता है और उसके हर एक प्रकार से ज़्यादा फायदा ये होता है कि उसको बेचा जाए या उससे पैसे कमाए जाए। कतई बेनिफिट ये नहीं होता कि आपको टाइपिंग सिखाई जाए।
तो ध्यान रखिएगा, आपको पहले डिसाइड करना है कि आपको कौन सी टाइपिंग आती है, और जहां तक हो सके सबसे पहले आपको अंग्रेजी टाइपिंग आनी चाहिए। अगर आपको अंग्रेजी टाइपिंग आ गई तो आपको हिंदी टाइपिंग आने में कतई भी दिक्कत नहीं आएगी। अब आप कहेंगे सर ऐसा कौन स्टूडेंट है आज के दौर में जिसको अंग्रेजी टाइपिंग नहीं आती? तो दोस्तों मैं आपको एक बात बताऊं, टाइपिंग आना, टाइपिंग टेस्ट फाइट करना अलग चीज होता है। टाइपिंग आना जस्ट आप टाइप कर रहे हैं S C H double O L, क्योंकि आपको पता है सी कहाँ आएगा, एस कहाँ आएगा, एच कहाँ आएगा, डबल ओ कहाँ आएगा, एल कहाँ आएगा। लेकिन आपको सर्टेन एक टाइम पे एक शब्द आता है पूरी लाइन के अंदर से स्कूल पर, उसको उस टाइम पे उस टाइम पीरियड के अंदर एकदम सही प्रयोग करना है। ये भी बताऊंगा कि किस प्रकार से आप पता कर सकते हैं आपकी टाइपिंग सही है या गलत। तीसरी बात जो आती है, टाइपिंग स्टार्ट करते हुए कभी भी सॉफ्टवेयर की ओर न देखें, सॉफ्टवेयर का प्रयोग ना करें। आप अपनी स्पीड पता कर सकते हैं सॉफ्टवेयर से, आप ये पता कर सकते हैं, अगर आपको पता नहीं चलता, वैसे तो पता होता ही है, अपनी सच्चाई आपको पता होती है कि आप कितना टाइप कर पाते हैं, लेकिन फिर भी अगर ना पता हो तो सॉफ्टवेयर से या बहुत सारी साइटें हैं उनसे स्पीड पता कर सकते हैं। एक सॉफ्टवेयर, एक सोनमा टाइपिंग ट्यूटोरियल आता है, फ्री का आता है, वो गूगल पे सर्च करेंगे मिल जाएगा वैसे ही, तो उससे भी आप कर सकते हैं। लेकिन सॉफ्टवेयर से टाइपिंग की स्टार्टिंग ना करें। मैंने जितने भी पटवारी बन चुके हैं, जितने भी जानकार अभी तक मिले हैं, उन सभी ने यही कहा है कि सर टाइपिंग अगर आप सॉफ्टवेयर से स्टार्ट करेंगे तो बहुत सारा टाइम लग जाएगा। सॉफ्टवेयर का एक स्पेसिफिक यूज है, सॉफ्टवेयर बहुत महत्वपूर्ण है, कहाँ काम आएगा बताने वाला हूं मैं आपको। लेकिन स्टार्टिंग के लिए आप सॉफ्टवेयर को भूल जाएं। स्टार्ट कैसे करना है ध्यान रखना है। अगर किसी व्यक्ति को पूरे की पूरी दसों उंगलियां काम नहीं करती तो क्या करता है, सॉफ्टवेयर के पास जाता है। सॉफ्टवेयर से आपकी उंगली काम कर जाती है मान लीजिए, लेकिन आपको यही नहीं पता है कि आप जो दबाने वाले हो बटन, उस बटन से छप क्या रहा है, तो सॉफ्टवेयर क्या कर लेगा बताइए। मिस्टेक तो वही होती है ना। तो आपको सर्वप्रथम सॉफ्टवेयर के ओर ना जा करके उन वर्डों को टाइप करना होता है, उन शब्दों को टाइप करना होता है जिसका आपको पता है। आजकल मार्केट में बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है, उसके प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, नेट से डाउनलोड कर लीजिए। वर्ड होते हैं, फॉन्ट होते हैं जो इंग्लिश के होते हैं, उसको टाइप करने से वो चीज़ें निकलती, कोड निकलते हैं कृति देव में इनमें। तो उन कोडों को जानिए पहले, और सबसे पहले अपना नाम, अपने पिताजी का नाम, अपनी मदर का नाम, अपने वाइफ का नाम, इनका नाम टाइप कीजिए जो आपको आते हैं, इनकी स्पेलिंग्स आपको आती है, इनको बिल्कुल जल्दी, बिल्कुल सही और बहुत ज़्यादा बार टाइप करने की कोशिश कीजिए, ताकि आपको पर्टिकुलरली एक वर्ड, जैसे मान लीजिए मैं टाइप करता हूँ Deepak, D double E P A K. अब डी जो डी है ना, जो द बनता है हिंदी कृति देव में, वो डी से नहीं बनता है, वो किसी और से बनता है। तो मुझे ये तो पता चलेगा कि द किससे बन रहा है, तो मुझे ये पता चलेगा कि ई की मात्रा किससे लग रही है। तो जब मुझे मैं दीपक टाइप करूंगा तो मुझे कम से कम सात आठ वर्डिंग पता हो जाएगी। तो उसके बाद मैं मेरे फादर का नाम टाइप करूंगा तो हो सकता है सात आठ और हो जाए। इस प्रकार से स्टार्ट करना होता है। डायरेक्टली अगर आप टाइपिंग ट्यूटोरियल पे जाते हैं, पूरे हाथ और लिखते हैं कि यहाँ हाथ रखिए, यहाँ ये उंगली रखिए, यहाँ ये लिखिए, कोई भी काम नहीं करेगा। और कर सकता है तो आप करके देख लीजिए, नहीं होता। मैंने बहुत सारे स्टूडेंट को देखा है। तो सबसे पहले आप ये स्टार्ट इस प्रकार से करें कि आप सिर्फ सिर्फ अपने नाम या वो वर्डिंग जो आपको आती है उनको टाइप करने की कोशिश करें, फिर उनको स्पीड से टाइप करने की कोशिश करें। ध्यान रख लेना, स्पीड जहां बढ़ेगी वहां आपकी एक्यूरेसी घटेगी। तो ये ध्यान रखिएगा, कभी भी स्पीड को इतना ना होने देना है कि एक्यूरेसी घटे। आपका मेन टारगेट एक्यूरेसी होना चाहिए। आगे चलते हैं। सबसे पहले स्पीड पर फोकस ना करके, मैंने आपको बताया ना, सबसे पहले स्पीड पे फोकस नहीं करना है। स्पीड पे फोकस ना करके दक्षतापूर्ण जो टाइपिंग है जिसमें एक्यूरेसी सबसे ज्यादा आए, भले आपने चार ही शब्द लिखे हों लेकिन वो चार शब्द आप सही लिख सकें, ऐसी टाइपिंग पे ध्यान देना है। इतना कुछ आपको करना है। चार शब्द लिखो, भले स्कूल का नाम लिखो या कोई भी लिखो, लेकिन उनको सही लिखो। अब आप कहेंगे सर स्कूल का नाम तो वहां लिखाएंगे नहीं ना, तो दोस्तों आप चार को तो सीखो, तो चार के बाद आठ, आठ के बाद दस, ये कंटिन्यूस होता जाएगा। लेकिन जब आप पर्टिकुलरली सोचने लग जाओगे, एक कागज लोगे और उसको टाइप करने लग जाओगे, तो कभी भी आप सही टाइप नहीं कर पाओगे। बार बार बैक स्पेस दबाओगे, वही आपकी टाइपिंग को डिक्रीज करता जाएगा। एक दिन होपलेस हो जाओगे, टाइपिंग छोड़ दोगे। तो सबसे पहले अपना नाम लिखना सीखिए, अपने फादर का नाम लिखिए, अपने मदर का नाम लिखिए, उनको सही लिखिए। फिर उसके बाद नामों की संख्या बढ़ाती जाइए। फिर नाम के साथ देखो सनोप किस प्रकार से लिख सकते हैं, अभ्यर्थी किस प्रकार से लिख सकते हैं, फिर आर का री की मात्रा कैसे लगाते हैं, आ की मात्रा किस प्रकार से आती है, कोड किस प्रकार से सात सेवन एट टू फोर जो भी अपना होता है किस प्रकार से यूज करते हैं। तो ऐसे डिफरेंट काइंड ऑफ, मैं कहता हूं कि बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने पंद्रह पंद्रह दिन में अच्छी खासी तीस की स्पीड प्राप्त करी है और वो लगे हुए हैं एलडीसी में, पटवारी में। तो सबसे पहली बात, ये कब होगा, ये आ की मात्रा, ए की मात्रा कब बता रहा हूं, जब आपको अंग्रेजी टाइपिंग आती है। अगर अंग्रेजी नहीं आती तो पहले अंग्रेजी का देखिए, अंग्रेजी में डी डबल ई पी के टाइप करके देख लीजिए, के U M A R type करके देख लीजिए, S H A R M A type करके देख लीजिए। तो ये सब कुछ चीज़ देख करके देख लीजिए, एल डी सी की स्पेलिंग लिखिए, सब कुछ लिखिए जो दिमाग में आता है, S S C C G L की स्पेलिंग लिखिए, कुछ भी आता है लिखिए, गाली भी आती है तो वो भी लिखिए, टाइप करना देखिए, मतलब आपको जो चीज़ सही आती है उसको लिखिए, टाइप कर दीजिए, डेफिनेटली इंक्रीमेंट वहीं से होगा। और सबसे बड़ी दिक्कत क्या आती है, टाइपिंग है जो बोरिंग, बहुत बोरिंग काम है ये। तो कहीं ना कहीं कुछ प्रकार का ऐसा इसमें इंप्रूवमेंट लाइए कि आपको अच्छा लगे, ऐसी चीज़ को टाइप कीजिए। कोई कहानी आपको आती है उसको लिखिए, और उसको लिखने से आपको जो दिमाग में जो शब्द है उनका यूज कीजिए। कहीं पेपर का यूज मत करिए। सबसे शुरुआत में क्या करते हैं स्टूडेंट, पेपर का या स्क्रीन पे शब्द आ रहे हैं लिखे जा रहे हैं, नहीं, जो दिमाग में शब्द है उनको टाइप कीजिए, क्योंकि अगर आप दिमाग में शब्द हैं तो आप ज़्यादा जल्दी टाइप कर पाएंगे। और अभी अपना मकसद ये नहीं है कि आपको टाइपिंग टेस्ट देना है, अभी आपका मकसद सिर्फ इतना है कि जो मैं टाइप कर रहा हूँ उसको सही करना है और जो शब्द मैंने लिखा है वो याद हो। तो आपको ये सबसे पहले करना है, दक्षता का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है। इसीलिए उन शब्दों का सबसे पहले टाइपिंग में यूज लें जो आपको सही से जानते हो, जिनको आप और आपको याद हो। आगे चलते हैं, लगातार टाइपिंग कभी ना करें। मैंने आपसे कहा था दो घंटे टाइपिंग आपको रोजाना करनी है। बहुत सारे स्टूडेंट डेली यार चार से छः तो करनी करनी, ऐसा कभी नहीं।
तीस मिनट से ज़्यादा अगर आप टाइपिंग करते हो और आप कभी भी टाइपिंग के इतना कोई काम नहीं किया ऑपरेटर का, इसी का, किसी का, तो आपको डेफिनेटली तीस मिनट से आगे आपकी एक्यूरेसी आएगी नहीं। और सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि तीस मिनट से भी कम समय आपको वहाँ मिलेगा टाइपिंग के लिए, जो जहाँ आप टेस्ट देने जाओगे ना वहाँ। तो ध्यान रख लेना, ये हाथ है, उंगलियाँ हैं, ये थकती भी है, इनकी आदत नहीं हो रही है। तो आप कुछ एक्सरसाइज भी कर सकते हो, आपको मैं बता दूंगा अगले वीडियोज में क्या क्या एक्सरसाइज होती है टाइपिंग के लिए। बाकी तीस मिनट का टारगेट रखें, तीस मिनट में ये ये वर्डिंग लिखनी है, इतनी इतनी लिखनी है। बस इतना ध्यान रखें कि पिछली बार क्या क्या गलती की थी, उन गलतियों के कॉपी पेन में लिख लिया कि यार मेरे को री की मात्रा नहीं लिख रही, इसके लिए ये कोड है, या इसके लिए ये बटन है, या इसके लिए ये की है। ध्यान रखें तीस मिनट से ज़्यादा ना लगाएं, डेफिनेटली आपको जो है इंप्रूवमेंट दिखेगा। अगर आप लगातार डेढ़ घंटे तक टाइपिंग करते हैं ना, तो डेढ़ घंटे तक तो वो जो क्लर्क बैठा होता है ना कोर्ट के अंदर, वो भी अगर टाइपिंग करेगा तो उसको भी बैक स्पेस यूज में लेना पड़ता है। तो ध्यान रखिएगा, टाइपिंग भी एक थकाने वाला प्रोसेस है, इसको जितना हो सके जितना ब्रेक बाय ब्रेक में स्टार्ट करें और ब्रेक बाय ब्रेक में ख़त्म करें स्टार्टिंग प्रोसेस में। और जब आप उस एबल हो जाओ, आठ दस दिन तक आपने टाइपिंग कर ली इस प्रकार की, फिर आप सॉफ्टवेयर में करीबन एक एक घंटे, डेढ़ डेढ़ घंटे टाइप करें। सोनमा टाइपिंग ट्यूटोरियल है, उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री का है वो। और भी कई सारे फ्री के हैं, लेकिन सही सॉफ्टवेयर होना चाहिए। अगर आपकी लिखे हुए जो पैराग्राफ होते हैं उसके अंदर, जब आप, मैं ये ये बात तब कर रहा हूँ, छठी स्टेप है जो तब आएगी जब आपने हिंदी के लिखना स्टार्ट कर दिया है, अपना नाम वाम लिखना ठीक से स्टार्ट कर दिया है, अपने फादर का नाम वो सबको है, तो पैराग्राफ पे जब आएंगे ना तब उस पैराग्राफ को लिखेंगे आप, तो उसमें एक चीज़ देखना, ये दिमाग से मेजर करना है, कोई सॉफ्टवेयर नहीं बताएगा आपको, ठीक है ना। ये देखना आपने शिफ्ट कंट्रोल का बटन होता है, कल्ट अल्ट होता है, कैप्स लॉक होता है और टेब होता है, इन की का कितनी बार इस्तेमाल किया है। अगर आपने सबसे कम बार इन की का इस्तेमाल किया है तो आपकी टाइपिंग में अभी भी सुधार लाना बहुत जरूरी है। अगर आपने shift, cult, alt, caps lock और टेब का इस्तेमाल सबसे ज्यादा बार किया है तो आप ठीक जा रहे हैं, और सबसे कम बार अगर आपने डिलीट और बैक का इस्तेमाल किया है तो भी आप सही कर रहे हैं। तो ये ध्यान रख लेना है इन कीज का। अब आप कहेंगे कि सर के बार बार ही दबा देंगे, नहीं, रिक्वायर होती है, अपने आप दब जाती है, अपने आप दब जाना जैसे आपको आ गया, टाइपिंग आपको आ गई, समझ लीजिएगा। आपको सिर्फ इतना करना है कि जितना हो सके उतना इस प्रोसेस, प्रोसेस को ध्यान रखना है। अगर ऐसा ऐसा करने के बाद छठी स्टेप तक आप आ गए और फिर भी गलतियां हो रही बहुत ज़्यादा, तो आपको वापस स्टेप नंबर वन से शुरू करना है, दोबारा यही प्रोसेस करना है, कंटिन्यूटी लानी है, एकदम कंटिन्यूटी आपकी आएगी। तो ये कुछ टिप्स थे जो मैंने आपको दिए, बहुत सारी चीज़ें आपसे इसकी सोल्व हुई होगी। एक बार इन चीज़ों को देख लीजिएगा, प्रैक्टिकल करके देखिएगा। ये प्रैक्टिकल का चीज़ है, टाइपिंग किसी को बोल के बता के नहीं समझाया जा सकता।
सिर्फ डायरेक्शन दी जा सकती है। जैसे मैं किसी को बता दूं कि जाइए, चाबी लगाइए, स्टार्ट करिए गाड़ी का, फिर क्लच दबाइए, उस प्रकार का काम ये हो रहा है। लेकिन आप प्रैक्टिकल करेंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ यार, क्लच छोड़ते समय ब्रेक भी थोड़ा थोड़ा हटाना पड़ता है और रेस भी थोड़ी थोड़ी देनी पड़ती है। अब वो आपको ही आ सकता है, मेरे को आ गया तो मेरे को आ गया, लेकिन मैं आप में ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, ध्यान रखिएगा। और नहीं कोई सॉफ्टवेयर कर सकता है, नहीं कोई टाइपिंग ट्यूटोरियल वाला कर सकता है। ये आपको तो ये अंडरस्टैंडिंग आपको बिठानी है, और ये अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए, बिठाने के लिए आपको ये टिप्स काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, जिनको आप ध्यान से देखिएगा। और भी कोई जानकारी चाहिए हो टाइपिंग के रिगार्डिंग, ये पहला लेक्चर था, स्टार्टिंग था, इसलिए बहुत बेसिक टिप्स मैंने बताई। आगे और सारी चीज़ें हैं, आगे अगले वाले लेक्चर में आपको बताने वाला हूँ कि कौन-कौन सी साइट है जो आपकी स्पीड और आपकी वर्डिंग में जो गलती हो रही है उसको ठीक कर सकती है, और बेस्ट से बेस्ट सॉफ्टवेयर फ्री वाले मैं आपको प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। फिलहाल के लिए धन्यवाद। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक पॉजिटिव कमेंट जरूर लीव करें, ताकि आगे मुझे भी मोटिवेशन मिले कि मैं आपको अच्छी तरीके से और सारी चीज़ें बता सकूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। Thank you.